स्टूडेंट्स बिगनिंग फॉर Vikunj में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं class ninth chapter number one किस चीज़ का? ज्योग्राफी का, जिसमें कि हमारा चैप्टर नंबर वन चल रहा है India size and location इस, ये इस चैप्टर का क्या है? पार्ट टू है। पहले पार्ट में हमने जाना था India की लोकेशन कि India कहाँ पे लोकेट करता है, ठीक है ना? हमारी जो अर्थ है उसके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो लाई करता है। tropicofcancer क्या है? ट्रॉपिक ऑफ़ कैप्रिकॉन क्या है? ठीक है, इक्वेटर क्या है? कहाँ कहाँ से tropicofcancer होकर गुजरती है? हमारे India के आठ राज्यों से होकर गुजरती है कौन कौन से है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। और tropicofcapricorn कितने देशों से होकर गुजरती है? आपका जो tropicofcancer है वो भी कितने देशों से होकर गुजरती है, वो भी मैंने आपको पूरी डिटेल्ड नॉलेज इसके बारे में दी है, ठीक है। India का साउदर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है, ठीक है, वो सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं India के size के बारे में कि India का जो size है वो कितने प्ले, कितने बड़े एरिया में बेसिकली वो फैला हुआ है। क्लियर? तो आज आइए शुरुआत करते हैं हमारे आज की वीडियो की। तो अगर मैं India के size की बात करूं तो अगर मैं लैंड मास को अगर मैं India के देखूं तो India का लैंड मास एरिया कितना है? 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर लंबा चौड़ा क्या है India का जो लैंड मास है वो है, ठीक है। अगर अब इस चीज को हम कैसे देखेंगे, अगर मैं ग्लोब की बात करूं, पूरे अर्थ की बात करूं, तो पूरे अर्थ का जो ज्योग्राफिकल एरिया है ना उसका 2.4% है हमारा India. कितना? 2.4% अगर मैं परसेंटेज वाइज बात करूं, ठीक है। और अगर मैं वर्ल्ड में प्लेस की बात करूं कि कौन से प्लेस पे आता है India जितने भी एरिया वाइज, तो India क्या है वर्ल्ड में सेवेंथ प्लेस पे आता है एरिया वाइज। और India से बड़े क्या है, छह और कंट्री है जो एरिया में India से बड़े हैं। उनके नाम क्या है आपके सामने मैंने इसका जो बार ग्राफ है वो दिया गया है, वो आप उसमें देख सकते हो। बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि एरिया वाइज India से कौन कौन से कंट्रीज है जो बड़े हैं। सबसे बड़ा जो जो देश है ना एरिया वाइज वो कौन सा है? Russia, then Canada, then USA, then China, then Brazil and then Australia and then आता है India. तो आप ये ध्यान रखना, ये बहुत ज्यादा पूछने कि India से बड़े और कौन कौन से कंट्रीज है एरिया वाइज, ठीक है, वो आप देख सकते हो। हाँ, पॉपुलेशन वाइज कौन सा है वो मैं आपको बता चुकी हूँ लास्ट वीडियो में कि पॉपुलेशन वाइज क्या है, India हमारा वर्ल्ड में सेकंड प्लेस पे आता है। ओके, तो इस तरीके से समझ में आया कि जो हमारे India, जो हमारा India है वो एरिया वाइज वर्ल्ड में कौन से प्लेस पे आ रहा है, seventh largest country in the world है, ठीक है ना। देन अगर मैं India की लैंड बाउंड्री, बाउंड्री की बात करूं तो ये अराउंड 15,200 किलोमीटर लंबी चौड़ी इसकी जो है लैंड बाउंड्री है, ठीक है ना। अब आपने देखा है सिर्फ India की लैंड बाउंड्री नहीं है, कोस्टल बाउंड्रीज भी है, समुद्रों से भी इसकी जो सीमाएं हैं वो टच होती है। तो अगर मैं India की कोस्टल बाउंड्रीज की बात करूं तो वो कितनी है, कोस्टल बाउंड्री में हम मेन लैंड को भी लेंगे। मेन लैंड मैंने बताया था ना आपका वो हिस्सा जो गुजरात से लेकर पूरा जो समुद्र का हिस्सा है वो, और इसके अलावा दो कंट्रीज ऐसी हैं जो सी बॉर्डर के थ्रू हमारे India की जो कह सकते हो ना, हमारे India के जो states हैं उनमें काउंट होती है, ठीक है। कौन कौन सी है, जैसे आपका अंडमान एंड निकोबार एंड लक्षद्वीप, ये हमारे क्या है आपके, आपको पता है कि unionterritory है, तो ये क्या है एक तरीके से ये भी India के कोस्टल लाइन में काउंट होते हैं। तो इनको भी मिलाकर जो India का पूरा कोस्टल लाइन है ना वो कितना हो जाता है, seven thousand five hundred sixteen point six kilometre, सात हजार पांच सौ सोलह पॉइंट छह किलोमीटर का क्या है India की जो कोस्टल लाइन की जो लेंथ है वो बेसिकली है।
ओके अब बात आती है एक और कि अगर मैं India के size की ही बात करूँ तो India के जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा अगर मैं देखूँ तो नॉर्थ वेस्ट का, नॉर्थ का एंड नॉर्थ ईस्ट का। यहाँ पर आप देखोगे कि जो India है वो किससे कवर अप है? Young fold mountains, that means की जो पहाड़ है ना, जो माउंटेन्स है, उनसे कवर अप है, ठीक है। अब देखो जो पहाड़ है ना, उनसे बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलता है इन पहाड़ों की वजह से India को। एक तो ये क्या करता है, India में क्या है, जो मानसून है उसको इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है ना। जो इन एक तरीके से जो मानसून वेव आपकी जो एयर्स आती हैं, जो वे, आपकी वेव्स आती हैं, उनको क्रॉस बाउंड्री जाने से रोकता है और India में उसी की वजह से बारिश वगैरह होती है, ठीक है ना। अब दूसरी चीज क्या है कि चाइना की तरफ से जो गर्म ठंडी हवाएं आती है ना, उन बर्फीली ठंडी हवाओं को India में एंटर करने से भी रोकने का काम कौन करते हैं, ये यंग फोल्ड माउंटेन्स ही करते हैं, जिसकी वजह से India में क्या है, जो टेम्परेचर है वो फिर भी लिमिटेड रहता है, उतनी ज्यादा ठंड नहीं रहती। अगर ऐसा नहीं होता तो बर्फीली हवाएं बहुत ज्यादा आती है और पूरे हमारे India में क्या है, जो कह सकते हो कि ठंड जो है, टेम्परेचर क्या है वो बहुत ज्यादा हो जाता है, ठीक है ना। अकॉर्डिंग टू ठंड टेम्परेचर क्या है उस तरीके से हो जाता है कि यहाँ पे ठंड ज्यादा पड़ती। ओके, तो कहीं ना कहीं क्या है, जो माउंटेन्स है वो हमें बहुत ज्यादा क्या है, ये कह सकते हो कि बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं। तीसरी चीज क्या है कि यहाँ से क्या है, जब भी कोई फॉरेन इन्वेजन हुआ है या फिर किसी ने भी India पे हमला करने की कोशिश की है, आक्रमण हुए, तो उन चीज़ों में भी जो इन पहाड़ों ने क्या है हमारे India को प्रोटेक्ट काफ़ी ज़्यादा किया है। जिसमें कि आपको पता है कि हमारे India में क्या कंचनजंगा वगैरह वो सब आगे देखेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर्स में, वो सब है। ओके, अब बात आती है कि जो हमारा India है ना, वो बेसिकली अगर हम देखें तो जब अगर मैं बात करूँ इसके लेटीट्यूड्स की, अपने आपको मैं लेटीट्यूड्स पहले बता चुकी हूँ कि India के कौन कौन से लेटीट्यूड्स हैं, ठीक है ना। लॉन्गिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट बताया था मैंने जैसे कि आपको कि India का जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है वो 68.7 मिनट ईस्ट से 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट में है। अगर मैं इसके बीच का जो टाइम पीरियड अगर मैं निकालूं तो ओवरऑल कितना हो जाता है, अराउंड कितना है, 30, नियर बाय 30 हम कह सकते हैं इतना है। और ऐसी जो लेटीट्यूड है वो 8 degree four four minute north and 37 degree 6 minute north में। अगर मैं इसको भी देखूं that means कि अगर मैं क्या करूं आपका गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक जाऊं तो वो भी जो है एक तरीके से उसमें भी क्या है हमारा थर्टी मिनट थर्टी डिग्री का आता है आपका डिफरेंस। और जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी के बीच में भी क्या है थर्टी डिग्री का जो डिफरेंस है वो देखने को मिलता है, ठीक है। इक्वल अराउंड क्या है कम से कम देखने को मिलता है। बट जब अगर मैं मैप में हमारे India को देखती हूँ तो मैं ऐसा लगता होगा ना, आप सभी को लगता होगा कि जम्मू से कश्मीर, जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक आते हैं तो हमें ज़्यादा लंबाई लगती है और गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक जाते हैं तो चौड़ाई क्या है हमें क्या है वो थोड़ी कम लगती है। बट ऐसा नहीं है, वो थोड़ा सा डिफरेंस है बट उतना ज़्यादा नहीं है। हाँ, किलोमीटर्स की बात करोगे तो उसमें डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है कि किलोमीटर्स वाइज क्या है कम से कम 200 किलोमीटर का डिफरेंस दोनों में आ जाता है।
अब 200 किलोमीटर का भी कैसे आता है? वो कि अगर हम क्या है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ़ अगर हम देखें तो हमारी जो India की जो चौड़ाई है, वो क्या है 2933 किलोमीटर है। और अगर मैं नॉर्थ से साउथ की तरफ़ आऊँ तो वो हमारी जो लंबाई है India की वो कितनी है, 3214 किलोमीटर। तो अब आप सोच रहे होंगे कि नंबर्स में तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है तो इसमें क्या नाम है, डिग्रीज में हम कैसे कह सकते हैं इक्वल है। बट नंबर्स में भी देखेंगे तो उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, अराउंड सिर्फ़ दो सौ किलोमीटर का ही डिफरेंस है। तो कह सकते हो कि नियर अबाउट क्या है, जो लंबाई चौड़ाई है India की वो ओवरऑल सेम है, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ आती है कि जो हमारे जो India, हमारा जो अगर हम नीचे की तरफ़ आए ना India में, दैट मीन्स कि नॉर्थ से साउथ की तरफ़ जब हम अगर आते हैं तो हमारे India में क्या हम एक, एक और चीज़ देखते हैं, जो इंडियन ओशियन है ना वो क्या है टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। दैट मीन्स कि इंडियन ओशियन क्या है, आप देखोगे कि वो क्या करता है, India के बीचों बीच से है बिल्कुल, India को टू, India के बिल्कुल सेंटर में लाई करता है, ठीक है ना। India का जो नीचे का जो बॉटम वाला पार्ट है वहाँ पे बिल्कुल लाई करता है, जिससे कि India के एक तरफ क्या हो जाता है, अरेबियन सी है वेस्ट में, और India के ईस्ट में क्या पड़ता है, बे ऑफ बंगाल, ठीक है। और अरेबियन इंडियन ओशियन क्या करता है, उनको डिवाइड करने का काम करता है, ठीक है। अब समझ में आया कि कैसे जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाते हैं तो वो स्मॉलर दिखाई देता है और नॉर्थ से साउथ की तरफ देखते हैं तो कैसे दिखाई देता है, तो ये है। अब आती है सबसे बड़ी एक और चीज़ कि कई बार आप देखते होंगे कि आपने सुना होगा कि जब गुजरात से लेकर अरुणाचल प्रदेश के बीच में क्या है टाइम लैग भी देखने को मिलता है। दैट मीन्स कि अरुणाचल प्रदेश में क्या है, सूरज दो घंटे पहले निकलता है और गुजरात में पहुँचते पहुँचते उसको दो घंटे का समय लग जाता है। दैट मीन्स कि वहाँ पे दो घंटे बाद सुबह होती है। तो ये एक टाइम लैग भी देखने को मिलता है नियर अबाउट टू आवर्स का। इसी की वजह से इस टाइम लैग को आप सोचो कि अगर हम अलग अलग टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग चलेंगे, क्योंकि दोनों जगह सन अलग अलग टाइम पे उग रहा है, तो हमें थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा। तो इसी वजह से इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए एक सहारा लिया गया स्टैंडर्ड मेरिडियन का। स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ टाइम की वजह से क्या करते हैं कि एक लाइन खींची गई है, कहाँ से, हमारे India का जो सेंटर पॉइंट है ना, दैट मीन्स कि वो सेंटर सेंटर पॉइंट कहाँ से होना चाहिए, ईस्ट से भी और वेस्ट से भी। तो ईस्ट और वेस्ट दोनों तरफ का सेंटर पॉइंट कहाँ पे, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में क्या है इसका सेंटर पॉइंट बनाया गया और वहाँ से एक लाइन खींची गई है, कितने डिग्री पे, 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट में लाइन खींची गई है एकदम सीधी, जिसकी वजह से क्या है जो इक्वल टाइम है वो पूरे India में काउंट किया जाता है, ठीक है ना। और इसी की वजह से क्या हो पाता है कि जो टाइम है वो जो लैग ऑफ टाइम है उसको कम किया गया दैट नहीं तो अगर आपको क्या है एक तरीके से जो डिब्रूगढ़ असम है वहाँ से क्या है जो गुजरात का जो द्वारका है वहाँ पे आपको वन आवर फोर्टी मिनट्स का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो इस डिफरेंस को कम करने के लिए ही क्या एक लाइन खींची गई है जिसको हम स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ टाइम कहते हैं, और उसकी वजह से जो टाइम को लेकर कंफ्यूजन है उसको हम कह सकते हो कि कम करते हैं। अब एक और क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है हमारे India में वो कौन कौन से राज्यों से होकर गुजरती है, तो वो भी मैंने आपको यहाँ पे देखो मेंशन किया है कि वो यूपी, आपको मिर्जापुर पता है ना, वो तो इसका सेंटर पॉइंट है ही, उसके अलावा कहाँ से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश, इन राज्यों से भी होकर गुजरती है। दैट मीन्स कि टोटल पाँच राज्यों से होकर स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ टाइम गुजरती है। और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी मैंने आपको बताया था कि कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है, वो भी आप जरूर याद रखें, ठीक है। अब बात आ जाती है एक और कि जो लेटीट्यूडनल एक्सटेंट है ना उसकी वजह से क्या होता है, जो डे और नाइट है उसमें भी हमें डिफरेंस देखने को मिलता है कि कई बार क्या है जो जम्मू कश्मीर का एरिया है वहाँ पे क्या है जो, जो डे है वो हमें क्या है छोटे देखने को मिलते हैं और नाइट्स बड़ी हमें देखने को मिलती है। और साउथ में क्या है ये जो डिफरेंस है वो कम हो जाता है, वहाँ पे डे एंड नाइट दोनों इक्वल है।
इसके पीछे का सिंपल सा तरीका है समझने का। दो फैक्ट है, एक तो हमारी जो अर्थ है वो टिल्टेड है, जिसकी वजह से जो सनरेज है वो क्या करती हैं, एकदम डायरेक्ट सन जो अर्थ है उसके ऊपर नहीं पड़ती हैं, ठीक है ना। जिस हिस्से में सनरेज क्या है इक्वल अमाउंट में पड़ती है, दैट मीन्स कि इक्वेटर के पास का हिस्सा, वहाँ पर क्या हो जाता है, जो डे और नाइट है वो क्या हो जाते हैं आपके ऑलमोस्ट इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। और जो ट्रोपिक ऑफ आपका जो कैंसर है उसके नियर बाय का एरिया हो जाता है ना, वहाँ पर क्या है जो सनरेज है वो थोड़ा सा स्लांटिंग वे में जाकर पड़ती है, तो उसी की वजह से वहाँ पर जो डे और नाइट है वो क्या हो जाते हैं आपके छोटे हो जाते हैं। तो ये बेसिक सा कारण है, इसको आप याद रखें, ठीक है। सो आई होप सो कि आपको ये टॉपिक समझ में आएगा कि India का size क्या है और लोकेशन क्या है, दोनों ही चीजें क्लियर है। नेक्स्ट वीडियो में हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thanks for watching and good luck student. Video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।